बाबा केदारनाद्जी का एधाम निश्चित रूप से आने वाले समय में हमारी संस्कृति और सास्वत आस्ता का आधुनिक प्रतिक बनेगा इस मंदिर को बनाने में ना केवल सिव भक्तों की आस्ता को बल मिलेगा बलकि सनातन संस्कृति का भी प्रचार और प्रसार होगा और यहां मंदिर यहां मंदिर श्रधाक्व जीवन से मानों को महादेख से समात्व घ्यात्la से और बरतमान पीडी को प्राजिंस्टिय्टि से जोडने के एक केंडर के रूप में ध्यापज रूप से आने वाले समय में अपना योग़दान यहां से होगा बाई अवेन वाज श्री गुरुप्यान वहाँ ये जानकारी मिली है कि कुछ लोग उनके जो भी कारण हो उनकारणों से वगवान श्री केदारनाथ जी जो कि हमारे द्वादस जोतिर लिंगों में से एक हैं और केदारम हिमुवत प्रिष्ठे कह करके जिनको हिमालय में जिन उनका मंदिर जिली में बनाना चाहते है यहुखित नहीं है हम ऐसे सभी लोगों से कहना चाहेंगे अगर वे शुर्द्धालु है तो उनको हम बताना चाहेंगे कि आपका ये कार्य उचित नहीं है आप भगवान शिव का मंदिर कहीं भी बनाएं उसमें किसी को आपती नहीं है विद्विधान से बनाएं प्रतिष्ठा करें पूजा करें अर्चना करें आशिद्वात प्राप्त करें लेकिन जो मंदिर जहां है उस मंदिर की प्रतिकृती बना करके और ये कहना कि वहाँ जो नहीं जा सकते वो यहीं आ करके पूजा कर लें और पोफल मिल जाएगा और जैसा मंदिर वहाँ पर बना है वैसा ही फू बहू बना करके कहीं पर खड़ा कर देना ये उचित नहीं है जैसे जो कोई अपराधी किसी का वेश धारण करके अगर किसी के सामने पहुंच जाता है और वहाँ पर ये कहते हुए कि मैं वही हूँ कार्य करता है तो जैसे अपराध माना जाता है उसी तरह का ये कार्य है ये ठीक नहीं है और शास्त्रों में शुकरान आदी में जहां पर ये बताया गया है कि केदार हम हिमोत प्रिष्ठ है इसका मतलब केदार जभय हिमाले के प्रिष्ठ भाग में है तो जो पता हिमालय का बताया गया है अब वो पता दिल्ली का कैसे शास्तर में हो जाएगा तो ये लोगों में बहुत बड़ा ब्रहमुत्पन करेगा इसलिए इस तरह का कार्य करना उचित नहीं है केदार घाटी के हमारे जो श्रद्धालू इस बात का विरोध कर रहा हैं वो आप सबसे अनुरूद करना चाहेंगे कि इस तरह की विचार को त्याद दीजिए किसी और रूप में किसी और नाम से भगवान की आवारादना करिए महां पर बहुत धे भवबि मंदिर बनाइए उसमें लोग आकरशित ह cartoon उसमें कोई आदा नहीं लेकिन केदार नाथ या केदार एश्वर के नाम से अगर आप कोई अनुरूथ को ब्हते हैं और कहते हैं कि जो केदार इश्वर निमाले बाले में नहीं जा सबस्केगा वो य